अस्सलाम वालेकुम मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक मज़ेदार सी रेसिपी, चटपटी सी। चलें जी, इसको स्टार्ट करते हैं। एक बोल में हम बेसन लेंगे, जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे, कुछ मसाले ऐड करेंगे, कुटा धनिया, कुटी मिर्चें, हल्दी, नमक, खाने का सोडा ऐड करेंगे हम इसमें, प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्चों को इस तरह चॉप करके ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे, पानी डाल के इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे, थिक सा बैटर, बिल्कुल इस तरह से। इसको 15 मिनट के लिए हम रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। दूसरी जानिब दही को फेंटेंगे, स्मूथ कर लेंगे बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर में। फिर हम इसमें नमक और पिसी हुई लाल मिर्चें ऐड करेंगे, जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे, पानी डाल के दही को थोड़ा सा पतला कर लेंगे। तरह से पकौड़े फ्राई करेंगे। पकौड़ों को हम इतना फ्राई करेंगे कि अंदर से पक जाए और ऊपर से ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। इनको निकाल के हम डायरेक्ट अपनी दही वाले मिक्सचर में ऐड कर देंगे। दूसरी जानिब हम घी लेंगे, ज़ीरा, कड़ी पत्ता, साबुत लाल मिर्चें लेंगे और हम इसका एक अच्छा सा तड़का रेडी कर लेंगे। हमारा तड़का तैयार है, हमने इस तरह से लगा दिया है इस पे। आखिर में चाट मसाला छिड़क देंगे। लीजिए, हमारे मज़ेदार से दही बड़े रेडी हैं खाने के लिए। आप इसको इस तरह से भी खा सकते हैं, रोटी और राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, फॉलो करें। यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you, thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।